एम्ब्रियो ट्रांसफ़र ये प्रोसीजर स्टाइल कंडीशन में किया जाता है। जैसे कि आपने देखा sterile gown, sterile gloves, sterile instrument और स्टाइल मीन्स इन्फेक्शन फ्री और इसमें एनेस्थीसिया की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जैसे कि आपने पिछली वीडियो में देखा था, पिकअप के लिए एनेस्थीसिया की ज़रूरत होती है, इसके लिए नहीं होती है। ये छोटा सा स्पेकुलम है जिसको वजाइना में इंट्रोड्यूस किया जाता है और पतला सा कैथेटर होता है जिसके थ्रू हम एम्ब्रियो यानी कि जो भ्रूण होता है वो बच्चेदानी के अंदर डालते हैं। तो बाकी का प्रोसीजर आप देखेंगे अल्ट्रासाउंड स्क्रीन के ऊपर। जो आपको काले रंग का गोला दिखाई दे रहा है ये है ब्लैडर और इसके पीछे है ये बच्चेदानी जिसके अंदर ही हमें एम्ब्रियो को ट्रांसफ़र करना है, जो कि नाशपाती के जैसा आपको दिखाई दे रहा है। ये जो चमकता हुआ आप देख पा रहे हैं बच्चेदानी में, ये एम्ब्रियो है जो कि हमने बच्चेदानी के अंदर डाल दिया है। इसको एम्ब्रियो ट्रांसफ़र कहते हैं और इसके चौदह दिन बाद हम प्रेगनेंसी का टेस्ट करेंगे। If you like this video please do like, share and subscribe. Thank you for watching.